राजस्थान के जैसलमेर में ट्रेनिंग के दौरान इंडियन एयरक्राफ्ट का एक विमान अचानक दुर्घटनाग्रस्त हो गया। दुर्घटनाग्रस्त हुआ ये विमान एक लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट है जो युद्धाभ्यास में शामिल था। विमान युद्धाभ्यास के दौरान ही हादसे का शिकार हो गया। गनीमत यह रही कि पायलट ने सही समय पर विमान से कूदकर अपनी जान बचाई। इस मामले को लेकर कोर्ट ऑफ इंक्वायरी के आदेश दे दिए गए हैं। जानकारी के मुताबिक जैसलमेर में मंगलवार को एयरफोर्स का युद्धाभ्यास जारी था। इस दौरान भारतीय वायुसेना का light combat fighter jet aircraft Tejas हादसे का शिकार हो गया। प्लेन के पायलट ने समय रहते पैराशूट की मदद से छलांग लगाई, जिससे उसकी जान बच गई। रिपोर्ट के मुताबिक एयरफोर्स का लड़ाकू विमान तेजस जैसलमेर शहर के बीच जौहर कॉलोनी के पास घनी आबादी वाले इलाके में एक हॉस्टल से टकराकर हादसे का शिकार हो गया है।
ये दुर्घटना करीब आधा घंटा पहले हुई है। रियासी इलाका है, जेठवाई रोड से ये सांवल कॉलोनी का एरिया है। इसके ऊपर से तेज आवाज में जब हवाई जहाज नीचे आ रहा था तो लोग अपने घरों से बाहर निकले तो देखा कि दो पायलट है जो इजेक्ट कर गए हैं, जिसका एक का पायलट का तो पैराशूट तुरंत ही खुल गया था, इसका बाद में खुला, जो इस घटना से करीब 1 किलोमीटर पहले गिर गए। उसके बाद में रहवासी ब्लॉक नीचे होते हुए मेघवाल छात्रावास के एक हिस्से में जहां छात्र पढ़ते हैं, मगर संयोग की बात यह थी कि कोई भी छात्र उस कमरे में मौजूद नहीं था। एक हिस्से में आके गिरा और जबरदस्त आग का गोला निकला और उसके बाद में धुआं फैल गया। प्रत्यक्षदर्शी द्वारा जब सूचना दी गई तो पुलिस 5 से 7 मिनट में घटनास्थल पर पहुंच गई। उसके बाद एयरफोर्स, फायर ब्रिगेड की गाड़ियां और भारी संख्या में लोग पहुंच गए।
विमान के हॉस्टल पर गिरते ही उसमें एक जोरदार ब्लास्ट हुआ और प्लेन में आग लग गई। धमाके को सुन वहां मौजूद लोगों ने समय रहते विमान के पायलट को सुरक्षित बाहर निकाला। यह हादसा किस वजह से हुआ, इसका पता लगाने के लिए कोर्ट ऑफ इंक्वायरी का गठन कर दिया गया है। तेजस को 2016 में भारतीय वायुसेना में शामिल किया गया था।